आ, दोस्तों स्वागत है आपका मेरे YouTube channel English Babu पर। और आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके साथ एक न्यूज़ रिपोर्ट लेके टाइम्स ऑफ इंडिया से, जहाँ मैं करने वाला हूँ इसको हिंदी में ट्रांसलेट। आ, तो चलिए इसको शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसकी हेडलाइन देख लेते हैं। Women daughter die as bus falls into gorge in Uttarakhand. क्या मतलब हुआ? महिला और महिला और बेटी, डॉटर, महिला और बेटी डाई मतलब उनकी मृत्यु हो गई। एज जैसे कि जो बस थी, bus falls into gorge. Gorge का मतलब होता है तंग घाटी। बस जो थी क्या हुआ, फॉल्स मतलब कि गिर गई। कहाँ गिर गई? इनटू गॉर्ज, तंग घाटी में गिर गई, इन उत्तराखंड, उत्तराखंड में। तो दोस्तों ये इसकी हेडलाइन थी। अब मैं इस आर्टिकल को पढ़ना शुरू करता हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है आप इसे ध्यान से सुनें ताकि आप इसको अच्छे से समझ सकें। A 40 year old woman and her minor daughter died and 38 other co-travelers including 14 uh, women and 5 children were injured after a roadways bus fell into a gorge at Shergarhi around 3 km from Mussoorie on the uh, Mussoorie Dehradun road on Sunday. क्या मतलब हुआ? A 40 year old woman मतलब एक 40 वर्षीय महिला एंड हर माइनर डॉटर और उनकी माइनर बेटी। देखिए माइनर का मतलब होता है जिस व्यक्ति की आयु अट्ठारह साल से कम होती है उसे माइनर कहा जाता है। वो चाहे वो व्यक्ति चाहे मेल हो या फीमेल हो तो उसे माइनर कहा जाता है। तो एक 40 वर्षीय महिला और उनकी एक माइनर बेटी डाइड, उनकी मृत्यु हो गई। And 38 other co travellers, co travellers का मतलब होता है सह यात्री, साथ में सफ़र यात्रा कर रहे व्यक्तियों को को ट्रैवलर्स कहा जाता है। एंड 38 अदर और अड़तीस अन्य को ट्रैवलर्स मतलब कि सहयात्री, इंक्लूडिंग मतलब मिलाकर 14 वीमेन चौदह महिलाएँ एंड 5 चिल्ड्रन और पाँच बच्चे वर इंजर्ड घायल हो गए। आफ्टर आर रोडवेज बस, कब घायल हो गए? जब एक रोडवेज बस फैल। देखिए जो वर्ड है ये एफ ई डबल एल, ये फॉल की सेकंड फॉर्म है, आप इसे नोट कर सकते हैं। और दूसरी बात यहाँ पर मैं आपको ये बात बताना चाहूँगा कि जब हम ऐसा कोई भी वाक्य बनाते हैं जिसके अंदर सेकंड फॉर्म का प्रयोग होता है तो आपको ये चीज़ याद रखनी है कि ये पास्ट इनडेफिनेट का ही सेंटेंस होता है, क्योंकि पास्ट इनडेफिनेट के अंदर जब भी आप कोई पॉजिटिव का सेंटेंस बनाएंगे तो वहाँ पर हमेशा वर्ब की सेकंड फॉर्म का ही प्रयोग हो, होता है। तो आप इस चीज़ को नोट कर लें। और ये इसकी जो फर्स्ट फॉर्म है वो है fall, F A double L, ये सेकंड फॉर्म है और थर्ड फॉर्म इसकी फॉलन होती है। तो फिलहाल ये फैल है, इसका मतलब ये पास्ट इनडेफिनेट का वाक्य है और इसका मतलब होता है गिरना। तो क्या मतलब हुआ?
आफ्टर अ रोडवेज बस, जब एक roadways bus fell into a gorge, जब वो एक किस जो रोडवेज की बस थी वो गिर गई, किसमें गिर गई? इनटू अ गोर्ज। गोर्ज का मतलब होता है कोई तंग घाटी जो पहाड़ों में होती है, इनटू अ गोर्ज। एट कहाँ पर? शेरगढ़ी, शेरगढ़ी में, अराउंड थ्री किलोमीटर, करीब तीन किलोमीटर कहाँ से? फ्रॉम मसूरी, मसूरी से, on the Mussoorie Dehradun road, Mussoorie Dehradun road पर, ऑन संडे, रविवार को। आगे देखिए, the victims were identified, victim का मतलब होता है पीड़ित, जो पीड़ित थे वर आइडेंटिफाइड, उनकी पहचान की गई as Sudha Lakhera, Sudha Lakhera and Mahak Lakhera, fifteen, both residents, residents का मतलब निवासी, बोथ रेजिडेंट्स ऑफ मसूरी, दोनों जो है रेजिडेंट्स हैं, निवासी हैं, ऑफ कहाँ के? मसूरी के निवासी हैं। द इंजर्ड पैसेंजर्स, जो घायल यात्री हैं, इंक्लूड, वो शामिल हैं किसमें? Include tourist, tourist from Delhi, Delhi से, दिल्ली, यूपी एंड हरियाणा, वो टूरिस्ट कहाँ से हैं? दिल्ली से, यूपी एंड हरियाणा, हरियाणा से। Six of the injured were discharge, क्या मतलब हुआ? जो सिक्स ऑफ द इंजर्ड, जो घायलों में से छः लोगों को वर डिस्चार्ज, मतलब उन्हें डिस्चार्ज कर दिया गया। डिस्चार्ज करने का मतलब होता है हॉस्पिटल से उपचार करने के बाद उनको छोड़ दिया जाना, और तो उन्हें डिस्चार्ज कहा जाता है। क्या मतलब हुआ? Six of the injured were discharge, मतलब घायलों में से छः को डिस्चार्ज कर दिया गया, वर डिस्चार्ज फ्रॉम हॉस्पिटल, अस्पताल से, लेटर बाद में, after getting first aid, after getting first aid मतलब प्राथमिक उपचार मिलने के बाद, फर्स्ट एड मतलब प्राथमिक उपचार। The rest of the injured, जो रेस्ट का मतलब होता है बाकी बचे हुए, the rest of the injured जो बाकी बचे हुए घायल हैं, सिक्स ऑफ होम जिसमें से छः जो हैं आर इन सीरियस कंडीशन, वो गंभीर अवस्था में हैं, आर अंडर गोइंग ट्रीटमेंट, और उनका इलाज चल रहा है, उपचार चल रहा है, under going treatment in Dehradun, Dehradun में। The bus was on its way, bus जो थी अपने रास्ते पर थी, फ्रॉम मसूरी टू देहरादून, मसूर, मसूरी से देहरादून के लिए। व्हेन, जब द ड्राइवर, जो ड्राइवर है, लॉस्ट कंट्रोल, ड्राइवर ने अपना लॉस्ट कंट्रोल मतलब संतुलन खो दिया, सॉरी नियंत्रण खो दिया, lost control, and the vehicle, और जो वाहन था, फेल, वो फेल मतलब कि गिर गया, fell into a deep gorge मतलब एक गहरी घाटी में गिर गया, fell into a deep gorge. SSP Dehradun, जो एसएसपी देहरादून है, दलीप सिंह कुंवर सैड, उन्होंने कहा, प्राइमा फेसी, प्राइमा फेसी का मतलब होता है प्रथम दृष्टिया, द ड्राइवर, जो ड्राइवर है, वॉज स्पीडिंग, वो ते, मतलब स्पीड तेजी से चला रहे थे, was speeding and driving rashly. Rashly एक एडवर्ब है जिसका मतलब होता है किसी भी वाहन को खतरनाक तरीके से चलाना, उसे रैशली कहा जाता है। तो क्या मतलब ड्राइवर वॉज स्पीडिंग, जो ड्राइवर थे वो तेजी से चला रहे थे, एंड ड्राइविंग, और ड्राइव कर रहे थे रैशली, खतरनाक तरीके से। ही हैज़ बीन बुक्ड, उन्हें बुक किया गया है। आगे देखिए, The accident took place, ये टेक प्लेस की सेकंड फॉर्म है क्योंकि ये पास्ट इंडेफिनिट का ही वाक्य है तो यहाँ पर भी सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया गया है। द एक्सीडेंट टुक प्लेस, इसका मतलब होता है टुक टेक प्लेस का मतलब होता है किसी घटना का घटना, और ये सेकंड फॉर्म है तो क्या मतलब होता है एक्सीडेंट जो दुर्घटना है, टुक प्लेस वो दुर्घटना घटी around twelve forty five P M करीब बारह पैंतालीस पर, एज जैसे कि the accident spot is close, जो एक्सीडेंट का जो घटना स्थल है एक्सीडेंट स्पॉट इज क्लोज वो नज़दीक है to the Indo Tibetan border, वो कहाँ के नज़दीक है, इंडो तिब्बतन बॉर्डर के, Tibetan border police academy in Mussoorie, Mussoorie में। I T B P, I T B P personnel were among the first to rush in and carry out rescue operations. क्या मतलब हुआ, जो I T B P जो पर्सनल है मतलब जो उसके कर्मी, वर अमंग द फर्स्ट वो सबसे पहले पहुंचने वालों में से थे, टू रश इन पहुंचने वाले में, and carry out rescue operations, और उन्होंने क्या करा, कैरी आउट किया रेस्क्यू ऑपरेशन। रेस्क्यू ऑपरेशंस का मतलब होता है बचाव कार्य। आगे देखिए, आफ्टर रिसीविंग इंफॉर्मेशन, मतलब कि सूचना प्राप्त होने के बाद, अबाउट द एक्सीडेंट घटना के, अबाउट द एक्सीडेंट मतलब कि दुर्घटना का, personnel of the state disaster response force, जो पर्सनल थे मतलब कर्मी थे कहाँ के, of the state disaster response force के, द फायर डिपार्टमेंट और फायर डिपार्टमेंट एंड पुलिस और पुलिस, रश्ड, रश का मतलब होता है किसी जगह पर पहुंचना, रश्ड टू द स्पॉट वो घटनास्थल पर पहुंचे, to carry out rescue operation, to rescue मतलब कि बचाव अभियान शुरू करने के लिए, to carry out rescue operations. तो दोस्तों ये एक छोटा सा आर्टिकल था जो मैंने आ, आपके सामने भी ट्रांसलेट किया है। मैंने कोशिश की है आपको हर वर्ड की मीनिंग बताने की। अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप इसे ज़रूर लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। सुनने के लिए thank you so much, have a nice day and bye.